नमस्कार दोस्तों, आज बात करते हैं एक ऐसी समस्या के ऊपर जो बहुत गहन है। अगर एनसीबीआई की रिपोर्ट माने तो भारत में 20% ऐसे जोड़े हैं जो इस समस्या से जूझ रहे हैं। कहने के लिए तो केवल 11 अल्फ़ाबेट का एक शब्द है, लेकिन जो लोग इससे जूझ रहे हैं वो इसका दर्द जानते हैं। जो लोग इस इनफर्टिलिटी से, संतानहीनता से जूझ रहे हैं, आप देखेंगे उनके जीवन में दुख, अप्रसन्नता, तनाव, स्ट्रेस और सामाजिक ऐसे प्रेशर आ जाते हैं जिसकी वजह से उनका जीवन बिल्कुल ही निराशा से भर जाता है। कई बार स्थिति ये तक पहुंच जाती है कि वो लोग तलाक के बारे में सोचने लगते हैं। दोस्तों, दो एक ऐसी बेसिक चीज़ें हैं जो धरती पर रहने वाले हर जीव की मूल प्रवृत्ति है, बेसिक इंस्टिंक्ट है। पहला है अपने जीवन की रक्षा करना और दूसरा है अपनी पीढ़ी को, अपने जीन्स को आगे बढ़ाना। ये केवल मनुष्य नहीं, जीव जंतुओं में भी आप देखेंगे तो ये चीज़ हमेशा हावी रहती है। तो अब समझते हैं कि आखिरी संतानहीनता या इनफर्टिलिटी है क्या। मेडिकल टर्म के ऊपर अगर जाएं तो बड़ा सिंपल सा उनका रूल है। ऐसे जोड़े, ऐसे पति पत्नी जो एक साल तक बिना प्रोटेक्शन के यदि सहवास करते हैं, इंटरकोर्स करते हैं, उसके बाद भी यदि बेबी कंसीव नहीं होता तो वो आते हैं इनफर्टिलिटी की कैटेगरी में। अब ये, ये तकलीफ़ तो पर्सनल है ही है, आपके मन में तो इसका दर्द है ही है, साथ ही साथ कई बार सामाजिक ऐसे प्रेशर आ जाते हैं, कुछ एक शब्द ऐसे हैं जो दिल को चीर देने वाले हैं। बांझपन, निर्वंशीय, ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपके दिल को चीर सकती हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए पूरी जानकारी लेकर आया हूं कि आखिर ये इनफर्टिलिटी है क्या, इसके कारण क्या हैं, आप पहले ही इससे कैसे बच सकते हैं। और ऐसा नहीं कि सिर्फ इतना ही है, मैं इसके लिए आपको एक ऐसा आयुर्वेदिक सोल्यूशन दूंगा जिसे हज़ारों सालों से प्रयोग किया गया है। अगर आपने बताए गए तरीके से इस नुस्खे का प्रयोग करा तब आप देखेंगे दो ही महीनों में आपकी संतानहीनता दूर हो जाए। तो आइए अब समझते हैं कि ये है क्या, कितने प्रकार की होती है, कैसे इससे बचा जा सकता है। सबसे पहली चीज़, अगर मैं इसके प्रकार, इसके टाइप्स की बात करूँ तो ये दो प्रकार की होती है। सबसे पहली प्राइमरी, जिन लोगों की भी शादी हुई और उन्हें जीवन में एक भी संतान नहीं हुई, पहली संतान ही नहीं हुई, वो लोग आते हैं प्राइमरी इनफर्टिलिटी की कैटेगरी में। और दूसरे वो लोग भी हैं जिनकी पहली संतान तो हो गई, दूसरे बच्चे के लिए उन्होंने गैप किया, बड़ा बच्चा 4-5 साल का हो गया या उससे ज़्यादा बड़ा हो गया, लेकिन सेकंड टाइम बेबी कंसीव ही नहीं हुआ, तो उसे कहा जाता है सेकेंडरी इनफर्टिलिटी। इसके साथ ही साथ इसका लाइफ में एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट है जो मैं आपको वीडियो में पीछे बता चुका हूँ। ऐसे मेरे पास बहुत लोगों के फ़ोन आते हैं जो वेल टू do हैं, बड़े-बड़े शहरों में, कॉरपोरेट में बहुत अच्छी जॉब कर रहे हैं, हस्बैंड वाइफ दोनों वर्किंग हैं, they can do each and everything in their life, they are economically well strong, लेकिन केवल संतान नहीं है। अब इस वजह से क्या होता है, जो जीवन के बाकी सारे सुख हैं वो भी फीके पड़ जाते हैं।
और तो और चाहे वो आपका फ्रेंड सर्किल हो, आपकी जो सोसाइटी है, आपका परिवार है, वो सारे ही लोग एक तो आपको कुछ देखेंगे भी इस तरीके से, या फिर कुछ ऐसे आपके पीछे ऐसे शब्दों का चयन करेंगे जो आपके लिए बहुत दिल को तोड़ देने जैसे होते हैं। तो इसका इम्पैक्ट लाइफ पे बहुत गहरा होता है। आखिरकार बहुत सारे लोग जब बहुत ज़्यादा तक इसका ट्रीटमेंट करा लेते हैं और कोई उन्हें सोल्यूशन नहीं मिलता, तब बात फिर लास्ट में जाके आ जाती है डाइवोर्स पर। अगली एक जो चीज़ इंपॉर्टेंट है वो उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा है जो भले ही अभी शादीशुदा नहीं हैं, लेकिन आने वाले टाइम में वो शादी करने वाले हैं, तो उनके लिए ऐसी कौन सी चीज़ होनी चाहिए जिससे वो भविष्य में इस नपुंसकता या इम्पोटेंसी का शिकार ना हो। इसके लिए मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, 8 स्पर्म किलिंग हैबिट। अब ये क्या चीज़ है? कई बार जाने अनजाने में हम कुछ ऐसी चीज़ें, ऐसे काम कर देते हैं जिसका नेगेटिव इम्पैक्ट हमारे स्पर्म पर पड़ता है। बहुत सारे ऐसे काम हैं। मैंने इस वीडियो में 8 ऐसे मेन कारण बताए हैं जिसकी वजह से आप नपुंसकता की तरफ बढ़ने लगते हैं। आई बटन दबाकर आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इनके कारणों की। सबसे पहले बात कर लेते हैं वो कारण जो महिला में बेबी को कंसीव नहीं होने देते। आमतौर पर तो सारा दोष महिलाओं पर मढ़ दिया जाता है, जबकि ये बात गलत है। पुरुषों में इससे ज़्यादा ऐसे कारण होते हैं जिस वजह से संतान की उत्पत्ति नहीं हो पाती, संतान सुख नहीं पाया जा सकता। लेकिन पहले महिलाओं की बात कर लेते हैं। देखिए, महिलाओं में 3 ऐसे फैक्टर हैं जिसकी वजह से बेबी कंसीव करने में प्रॉब्लम आ सकती है। सबसे पहले महिलाओं के शरीर में जो ओवरी होती है, जहाँ पे एग की फॉर्मेशन होती है, अगर उनकी एग की फॉर्मेशन टाइमली नहीं होती है, एग ओवरी से टाइमली रिलीज नहीं होता है, वो एक ऐसी कंडीशन है कि जब आप बेबी कंसीव नहीं कर पाएंगे। दूसरी चीज़ आती है जो ओवरी को यूट्रस से कनेक्ट करने वाली फैलोपियन ट्यूब है, उसमें यदि किसी भी तरीके की ब्लॉकेज आ जाती है तो अंडे का पैसेज जो है वो ब्लॉक हो जाता है, अंडा आपके स्पर्म से मीट नहीं कर पाएगा और फिर बेबी वापस कंसीव नहीं होगा। इसके अलावा भी दो ऐसी चीज़ें हैं जिसकी वजह से आप देखेंगे कि बेबी कंसीव कर पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। एक और प्रॉब्लम होती है जिसको बोला जाता है एंडोमेट्रियोसिस। अब इसमें क्या होता है, ये जो यूट्रस के इनर लेयर है, ये इसमें लेयर में यदि किसी तरीके की कोई समस्या है, उस दशा में भी एग आपका स्पर्म से मिल तो जाएगा लेकिन बेबी फॉर्मेशन तब भी नहीं होगी, ये एक समस्या हो सकती है। इसके साथ ही साथ अगर आपके अंदर किसी भी तरीके की यूट्रस से रिलेटेड एबनॉर्मलिटीज़ है तब भी आप बेबी कंसीव नहीं कर पाएंगी। तो बेसिकली आपकी ओवरी, आपकी फैलोपियन ट्यूब या फिर यूट्रस में अगर किसी तरीके की कोई समस्या है तब आप देखेंगे कि बेबी कंसीव नहीं हो पा रहा है। आम बोलचाल की भाषा में इसको बच्चेदानी में गांठ, बच्चेदानी में रसौली, ट्यूब ब्लॉक होना, ऐसी चीज़ें कही जाती हैं। यदि आपको इनमें से कोई एक समस्या है तो महिलाओं की समस्या पे मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बताई है जिसमें ये तरीका बताया कि कैसे आप इसे ठीक कर सकते हैं। इसके लिए आई बटन दबाकर आप वो वीडियो देखना ना भूलें। और अब चलते हैं असल में जो मेन कारण होता है Infertilty का, जो ज़्यादातर पुरुषों में ही पाया जाता है।
पुरुषों में ये होने वाले कारण मोटे तौर पे दो या तीन तरीके के ही होते हैं। सबसे पहले आ जाता है इसमें आपकी बॉडी में होने वाले हार्मोनल इम्बैलेंस। अब ये हार्मोन जब भी आपके शरीर में ऊपर नीचे जाएंगे तो इसका डायरेक्ट असर होता है आपकी बॉडी में होने वाले सीमन प्रोडक्शन पर। देखिए, अगर आप स्ट्रेस में रहते हैं, बहुत ज़्यादा अल्कोहल लेते हैं, स्मोकिंग करते हैं, तो आपकी बॉडी में ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस बढ़ेगा, जिसका निगेटिव इम्पैक्ट आएगा आपके स्पर्म की हेल्थ पर। और तो और कई बार ऐसा होता है कि लोग यंग एज में अपनी बॉडी बनाने के लिए जिम वगैरह जाते हैं और जिन लोगों को कम समय में ज़्यादा बॉडी बनानी है वो सिंथेटिक हार्मोन का प्रयोग करने लगते हैं, टेस्टोस्टेरोन के इंजेक्शंस लेने लगेंगे। उस दशा में क्या होगा, जब उनकी बॉडी में सिंथेटिक हार्मोन बॉडी के बाहर से आते हैं तब उनकी बॉडी नेचुरल लेवल पे टेस्टोस्टेरोन बनाना बंद कर देती है, जिस वजह से आपके टेस्टिकल पूरे तरीके से काम नहीं करेंगे, सीमन का प्रोडक्शन नहीं होगा और जो सीमन बनेंगे भी उनमें एबनॉर्मलिटी हद से ज़्यादा होगी। तो ये हार्मोनल इम्बैलेंस एक कारण हो गया। दूसरा और एक बड़ा कारण जो आप सब लोग जानते हैं वो है हमारे स्पर्म। स्पर्म में मोटे तौर पर आपको केवल तीन ही चीज़ें बताई जाती हैं। चौथी एक चीज़ ऐसी है जिसे आपने कभी ध्यान नहीं दिया और आपको किसी ने बताया नहीं, वो भी मैं भी बताता हूँ। सबसे पहली चीज़ है हमारा स्पर्म काउंट। अगर आपका स्पर्म काउंट कम है तो ये एक ऐसी कंडीशन है जिसमें आप पिता नहीं बन पाएंगे। दूसरी चीज़ है स्पर्म की मॉर्फोलॉजी, उसकी शेप। मोटे तौर पर आप देखेंगे तो जो उसकी शेप होती है उसको तीन हिस्सों में बांट लिया जाता है, स्पर्म का हेड, उसका मिड पार्ट और उसकी टेल। यदि उसका हेड, मिड पार्ट या टेल इनमें से कहीं भी कोई डिफेक्ट है तो इस दशा में आप देखेंगे कि पिता बनने की संभावनाएं फिर से कम हो गई। और तीसरी चीज़ है, स्पर्म काउंट भी पूरा है, उसकी मॉर्फोलॉजी भी ठीक है, लेकिन, लेकिन अगर उसमें मोर्टेलिटी ही नहीं है, मूवमेंट ही नहीं है, तो वो मूव करके एग से नहीं मिल पाएगा और वापस वही इनफर्टिलिटी की समस्या बनी रहेगी। एक तो चीज़ हुई ये। अब बात करते हैं उसकी जिस पर लोग ज़्यादा जिक्र नहीं करते हैं, वो होता है हमारे स्पर्म में होने वाला पस सेल इन्फेक्शन। आमतौर पर जिसकी रीडिंग जो नॉर्मल कही जाती है वह होती है एक से लेकर दो तक, लेकिन हमारे पास जो रिपोर्ट्स आती हैं अक्सर मैंने उनमें देखा है कि चार, पाँच, छः और यहाँ तक कि आठ, नौ तक भी पस सेल इन्फेक्शन बढ़ा हुआ होता है। ये एक ऐसी चीज़ है आपकी अगर बाकी सारी चीज़ें भी ठीक है तब भी आप पिता नहीं बन पाएंगे और ना ही ये कोई आपको बताएगा। इसके लिए एक ऐसा तरीका बताता हूँ जो बिना किसी टेस्ट के भी आप समझ सकते हैं कि आपके स्पर्म में पस सेल इन्फेक्शन बढ़ा हुआ है। जब भी कभी आप अपने साथी के साथ संबंध बनाएंगे तो आप देखेंगे कि आपके साथी का शरीर आपके वीर्य को खुद ब खुद अपने शरीर से बाहर कर देता है, क्योंकि बॉडी एक बहुत बेहतरीन मशीन है, वो हर चीज़ जानती है। जिस तरीके से आप जब कुछ गलत खा लेते हैं तो आप देखेंगे आपको ऑटोमेटिकली उल्टी हो जाती है, वॉमिट हो जाता है। ठीक ऐसे ही महिला का शरीर ये जानता है कि ये स्पर्म, ये वीर्य ठीक नहीं है, इसमें पस सेल इन्फेक्शन ज़्यादा है, तो उसे अपने शरीर से बाहर कर देती है। इस चीज़ का लोग जिक्र बहुत कम करते हैं और इसके बारे में जानकारी भी कम है।
तो ये तो हुई वो समस्या जिसकी वजह से आप संतान प्राप्त नहीं कर सकते। इनके अलावा भी कुछ कॉमन कॉज होते हैं जो महिला और पुरुष दोनों में पाए जाते हैं या दोनों उनको करते हैं। सबसे पहली चीज़ आपका लाइफस्टाइल। आपका लाइफस्टाइल अगर ऐसा है, सेडेंटरी लाइफस्टाइल है, आपका उठने बैठने का कोई प्रॉपर टाइम मुकर्रर नहीं है, आपका खाना पीना गलत है, आप बहुत ज़्यादा जंक फूड वगैरह खाते हैं, तो वो एक ऐसा कारण बन सकता है। आप लोग अल्कोहलिक हैं, स्मोकिंग करते हैं, ओबेसिटी से जूझ रहे हैं, या फिर आपका एक्सपोजर पॉल्यूशन में ज़्यादा रहता है, टॉक्सिन्स में ज़्यादा रहता है, उन सारी चीज़ों को मिलाकर निगेटिव इम्पैक्ट आता है आपकी फर्टिलिटी पर, जिससे आप संतानहीनता की तरफ बढ़ जाते हैं। इसके अलावा बढ़ती हुई उम्र या बॉडी में किसी तरीके का कोई इन्फेक्शन भी आपको इसी तरफ ले चलता है। तो ये ऐसे कारण हैं जो लगभग महिला पुरुष दोनों में पाए जाते हैं, लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें भी पुरुषों की सहभागिता ज़्यादा होती है। इन सारी चीज़ों में पुरुष बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। तो ये हो गए कॉमन कारण। तो मैंने आपको बताया कि कौन-कौन से ऐसे कारण हुए जो आपको इनफर्टिलिटी की तरफ ले जाते हैं। अब बात करते हैं कि आखिर इसका सोल्यूशन क्या है। सोल्यूशन वही जो वीडियो के शुरू में बताया था, आयुर्वेद का एक ऐसा नुस्खा जिसे हज़ारों साल से लोग प्रयोग कर रहे हैं और तमाम लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपनी पुरानी से पुरानी इस इनफर्टिलिटी को ख़त्म किया। बात है Male fertility Bosster की। ये Male fertility Bosster एक ऐसा नुस्खा है जिसमें चुनिंदा हर्ब्स का एक अलग कंपोजिशन में, एक अलग-अलग मात्राओं में प्रयोग किया गया है जो एक दूसरे की क्वालिटी को इन्हांस करती हैं और बॉडी में न सिर्फ आपके टेस्टोस्टेरोन लिबिडो को बढ़ाता है, साथ ही साथ आपकी स्पर्म क्वालिटी को भी बूस्ट करता है। इसमें जो जड़ी बूटियां मिलाई गई हैं उनमें मोटे तौर पे मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले इसमें होता है सालम पंजा। सालम पंजा में बहुत सारे एक्टिव कंपाउंड पाए जाते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर दो का जिक्र करता हूँ। सबसे पहली चीज़ इसमें होता है स्टेरॉइडल सैपोनिन्स और होते हैं फिनोलिक कंपाउंड। अब ये क्या करेगा, एक आपकी सेक्सुअल ड्राइव को बढ़ाएगा और दूसरा आपकी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन को नेचुरली बूस्ट करने का काम करता है। इसके बाद इसमें होता है रूमी मस्तगी। रूमी मस्तगी में मिलने वाले पॉलीफिनाइड्स और ये वोलाटाइल ऑयल आपके लिए बहुत काम के हैं। ये आपके लिबिडो को बढ़ाएगा और ऐसे लोग जिनको इरेक्शन से रिलेटेड प्रॉब्लम आ जाती है उनके लिए बहुत काम का है। तीसरी चीज़ केसर। आप पुरानी से पुरानी पिक्चर देख लीजिए, वेडिंग नाइट पर आपको केसर वाला दूध मिलेगा ही, क्योंकि हमारे पुरखे ये बात अच्छी तरीके से जानते थे कि केसर कितने काम की चीज़ है। इसमें पाए जाने वाले तीन एक्टिव कंपाउंड के बारे में आपको बताता हूँ, जो है क्रोसिन, पाइक्रोक्रोसिन और साथ में होता है सेफरनल। अब इनका काम क्या है? सबसे पहली बात ये आपको सेक्सुअल अराउजल देते हैं। बहुत सारे लोगों को जिनको टाइमिंग का इशू होता है उसमें भी ये एक्टिव कंपाउंड काम करते हैं। इसी के साथ में सफ़ेद मूसली जो आपकी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन को बूस्ट करता है, इरेक्टाइल डिसफंक्शन की कोई प्रॉब्लम है या फिर आपके स्पर्म की क्वांटिटी कम है, क्वालिटी गिरी हुई है, तो उनको बढ़ाने के लिए सफ़ेद मूसली का प्रयोग होता है। इसी के साथ में ईरानी अकरकरा, ऐसे लोग जिनमें कामेच्छा बिल्कुल ख़त्म हो जाती है उस दशा में ईरानी अकरकरा का प्रयोग किया जाता है। इसी के साथ में आयुर्वेद का वरदान शिलाजीत।
शिलाजीत आपके शरीर में आयुर्वेद के द्वारा जो बताई गई सात धातुएं हैं, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, इन सबको नरिश करने का काम करता है। इसी के साथ साथ में सिद्ध मकरध्वज, यदि आप आयुर्वेद में थोड़ी भी रुचि रखते हैं तो आपने इसका नाम ज़रूर सुना होगा। ये आपके स्पर्म की क्वालिटी को बढ़ाता है और आपकी बंद नसों को खोलने का, उनको ताकत देने का काम करता है। साथ ही साथ रस सिंदूर, रस सिंदूर के दो बड़े फायदे हैं, आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करेगा और साथ ही साथ आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करेगा। इम्यूनिटी बूस्ट होने से ये फ़ायदा मिलता है कि आपके शरीर को बेकार में छोटी-मोटी बीमारियों से लड़ के अपनी ताकत बेकार करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, तो आप एनर्जेटिक फील करेंगे। साथ ही साथ जब आपका डाइजेशन इंप्रूव है तो आप दिन भर में जो भी कुछ खाएंगे आपकी बॉडी कंप्लीटली उससे एनर्जी को गेन करेगी। इसके साथ में लौह भस्म, आपको एनीमिया है, आपके अंदर वीकनेस रहती है या फिर लीवर का फंक्शन किसी तरीके से ठीक नहीं चल रहा है, उस दशा में लौह भस्म बहुत काम करती है। वंग भस्म, आपका डाइजेशन खराब हो, आपकी बॉडी में स्ट्रेंथ नहीं हो, और तो और जो हमारा यूरिनरी ट्रैक्ट है इसमें किसी तरीके का कोई इन्फेक्शन है तो उस दशा में वंग भस्म का प्रयोग किया जाता है। प्रवाल पिष्टी, इसका प्रयोग इसमें इसलिए होता है कि कई लोगों की बॉडी में हीट ज़्यादा डेवलप हो जाती है, उस हीट को बैलेंस करने का और हमारे गट मूवमेंट को प्रॉपर करने का। आपने तमाम जगह पढ़ा होगा gut is our second brain, लोगों को गट फीलिंग आ जाती है, ये गट ही हमारा सेकंड ब्रेन है, ये इसको, इसकी हेल्थ को इम्प्रूव करने का काम करता है। और अंत में इसमें है अभ्रक भस्म, जो आपके स्पर्म काउंट और पावर को बढ़ाने का काम करती है। तो इन सारी जड़ी बूटियों को मिलाकर तैयार किया जाता है Male fertility Booster. यदि आप कितने ही लंबे टाइम से निसंतान हो, तमाम तरीके के इलाज करा लिए हो, इतनी बड़ी फाइल रिपोर्ट्स की इकट्ठी कर ली हो, मैं आपसे कहूँगा आप इसका एक बार प्रयोग जरूर करें, रिजल्ट्स आप खुद देख लेंगे। अब आता है कि इसको प्रयोग कैसे करना चाहिए। इसकी प्रयोग की विधि भी बहुत आसान है, लेकिन आपने बुजुर्गों से सुना होगा कोई भी दवा असल में तब काम करती है जब उसे सही ढंग पे, सही परहेज के साथ लिया जाए। इसको खाने का तरीका एकदम आसान है। पहले दस दिन आपको इसका सेवन करना है दिन में दो बार, नाश्ते के आधा घंटे के बाद और रात का खाना खाने के आधा घंटे के बाद एक चम्मच पाउडर अपने मुंह में डालिए और ऊपर से दूध पी लीजिए। पहले दस दिन तक आपको ऐसे करना है। उसके बाद ग्यारहवें दिन से आपको केवल इसे सोते समय रात का खाना खाने के बाद इसका सेवन करना है। आप इसका प्रयोग पानी के साथ, दूध के साथ और तो और जूस के साथ भी कर सकते हैं। यदि आप डायबिटिक हैं तो पानी के साथ या बिना शक्कर वाले दूध के साथ इसका प्रयोग कर सकते हैं, और अगर ऐसी कोई समस्या नहीं है तो तीनों ही ऑप्शन आपके लिए खुले हैं। एक परहेज के लिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ जो मैंने स्पर्म किलिंग हैबिट्स में भी बताया था। अल्कोहल और स्मोकिंग दो ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे स्पर्म पे नेगेटिव इम्पैक्ट डालती हैं। यदि आप इसका सेवन करते हुए इन चीज़ों को जारी रखेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी प्रोग्रेस उतनी नहीं है जितनी उन लोगों की होगी जो इन चीज़ों को अवॉइड कर रहे हैं। तो आप कोशिश करें कि स्मोकिंग और अल्कोहल को अवॉइड करें। अब इस नुस्खे का फ़ायदा और बूस्ट करने के लिए और मल्टीपल करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, दो तीन कॉमन चीज़ें अगर आप फॉलो करते हैं तो आप देखेंगे कि इसके फ़ायदे और तेज़ी से और ज़्यादा मिलने लगे हैं। सबसे पहली चीज़, आप 40 मिनट की एटलीस्ट वॉक ज़रूर करें।
जब ये नुस्खा आपके शरीर में जाता है, आपकी पूरी धातुओं को पुष्ट करता है, आपके लिए एनर्जी बनाता है, टेस्टोस्टेरोन बनाता है, लिबिडो लेवल को बढ़ाता है। और जब आप वॉक करना शुरू करेंगे तो आप देखेंगे आपके इस पेल्विक जोन में मूवमेंट बढ़ने से ब्लड सर्कुलेशन अच्छा हुआ है, आपके जो सेक्सुअल ऑर्गन है उन तक ब्लड सप्लाई अच्छी हुई है और वो सारे न्यूट्रिशन आपके सेक्सुअल ऑर्गन तक भी पहुँचेगा, आपको फ़ायदा जल्दी मिलेगा। दूसरी चीज़, थोड़ा बहुत योगा कीजिए, अनुलोम विलोम कीजिए, प्राणायाम कीजिए, कपालभाति कीजिए, भ्रामरी कीजिए, तमाम किस्म के ये छोटे मोटे योगाभ्यास आप कर सकते हैं। बहुत सारे लोग हमें कॉल करते हैं और पूछते हैं कि जब हम नुस्खे का प्रयोग कर रहे हैं तो हम जिम कर सकते हैं या नहीं। इसके लिए आप सिंपल कॉन्सेप्ट समझिए। जब आप इस नुस्खे का सेवन करते हैं तो ये पूरी ताकत लगा देता है आपकी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन को बढ़ाने के लिए। यदि उस टाइम पे आप एक्सेसिव एक्सरसाइज करेंगे, हैवी वेट करेंगे, तब उस टेस्टोस्टेरोन का इस्तेमाल आपकी बॉडी मसल्स बनाने के लिए कर लेगी। लेकिन आपको ज़रूरत है टेस्टोस्टेरोन लिबिडो बूस्ट करने के लिए, आपको ज़रूरत है स्पर्म काउंट बढ़ाने के लिए। तो इसलिए जब भी आप कभी इसका सेवन करें तो लाइट एक्सरसाइज करें, अपने बॉडी वेट से एक्सरसाइज करें, लेकिन हैवी जिम ना करें। अगर आप इस बताए गए तरीके से इस नुस्खे का सेवन करते हैं, परहेज करते हैं और ये थोड़े से योगाभ्यास वगैरह करते हैं तो आप देखेंगे आपको रैपिडली और बहुत पॉजिटिव रिजल्ट मिलेंगे। तो दोस्तों ये रहा Male fertility Bosster, एक ऐसा फाइनल सॉल्यूशन उन सब लोगों के लिए जो बहुत लंबे टाइम से संतान सुख को प्राप्त करना चाहते हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं। एक तरफ तो ये अपने आप में बहुत पीड़ा है, दुख है, दर्द है, और दूसरी तरफ से social pressure, family pressure, depression. तो अगर आप भी इन सब चीज़ों से जूझ रहे हैं तो मैं आपसे कहूँगा आप इसका सेवन कीजिए, बताए गए तरीके से परहेज कीजिए और आप देखेंगे कि आपकी बॉडी में कितनी तेज़ी से चेंजेस आते हैं। जब भी आप इसका सेवन करें तो ये दो महीने का साठ दिन का कोर्स है, इसे कंप्लीट कीजिए और उसके बाद बेबी का प्लान कीजिए। आप देखेंगे कि आपको एकदम पॉजिटिव रिजल्ट्स मिले हैं। अगर आप ऐसी किसी दंपत्ति को जानते हैं जो इस समस्या से जूझ रहा है तो ये वीडियोस के साथ शेयर करना ना भूलें, और यदि ये समस्या आप ही की है तो आप इस नुस्खे का प्रयोग जरूर करें। तो दोस्तों ऐसा ही कंटेंट लगातार देखने के लिए, जड़ी बूटी परिवार का हिस्सा बनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।